इतना बड़ा नाम ने है इतना बड़ा और का सब्सक्राइब है के से ड 현재 में तो कर्मान थिए तो फित ले के मानना पहले ली एक और देश में कोरोना के बढ़ते आंकलों को देखते हुए सरकार चिंतित है और लोगों से कोरोना गाइडलाइन्स की अपील कर रही है वहीं दूसरी और पंचाय चुनाब में लगातार कुरोना गाइडलाइन्स की धज्जिया उड़ाई जा रही हैं और पुलिस प्रशासन इस पर मौन है कोई कारवाई करने को तयार नहीं है क्योंकि मामला बीजे पी से जुड़ा है सत्ता की हरक पुलिस और प्रशासने कदिकारियों पर इस कदर सिर्चर कर बोल रही है कि वो इन लोगों के खिलाब कारवाई करने को तयार नहीं है वहीं दूसरी ओर अगर बात करें आम जनता की तो अगर बिना मास्क के सडकों पर घूमते मिल जाएं तो उनका चालान किया जा रहा है ताजा मामला उत्तप्रदेश के जनपत हातरस से सामने आया है पंचायद चुनाब में हातरस जिले में मशहूर हर्यानवी डांसर सपना चौधरी जिला पंचायद के बार 14 से बीजेपी प्रत्यासी रितू पाद्याय के समर्थन में उनके इलाके में रोड़ शो करने आई थी लेकिन प्रशासन की पर्मिसन के अभाब में यहां उनका रोड़ शो तो नहीं हो सका लेकिन उन्होंने आगरा अलीगर हाईबे पन नगला भूसा चौराहे पर एक टाटा मेटा डोर पर बने मंच से प्रत्यासी के समर्थकों को अपने लटके जटकों और एक गाने की आप इन दिस्वों में साफ तोर पर देख सकते हैं यहां दूर दूर तक भी कहीं कोरोना गाइडलाइन्स का पालन नहीं हो रहा है मेटा डोर में बनाए गए मंच पन ना तो लोगों ने मास्क लगाई हुए हैं और नहीं सपना चौधरी जो की लोगों से कोरोना गाइडलाइन्स पालन करने की अपील कर रही हैं आपको याद दिला दे के पिछले लोगसभा चुनाव में मत्रा जनपत से सपना चौधरी ने बीजेपी से लोगसभा चुनाव लणने की टिकेट मांगी थी लेकिन बीजेपी ने उनको टिकेट नहीं दिया था आज सपना चौधरी बीजेपी प्रत्यासी के समर्थन में रोड शोकर जनता को लुभाने की कोशिस में जोटी है बढगी देखों चीज कसुती ने तच बन पानी ने चाली ने तच बन पानी ने चाली